हेलो स्टुडेंट माइसेल्फ किरन शर्मा फ्रॉम हैप्पी केमरे स्कूल बेटा आज की कलास में हम अपनी इंगलिश के आक्टिविटी स्टोरी कमपोजिशन करेंगे हमें करना कैसे है आप पिक्चर देखोगे यह सामने जो आपको शोर ही है इन पिक्चर में सबसे फस्ट पिक्चर में आपको क्या शोर है डॉग बॉन गार्डन तो पहले आप इंसे रिलेटेड ही स्टोरी स्टार्ट करेंगे वंस देर वाज अ डॉग यह वाज वेरी हंग्री यह वेंट इन्टो ए गार्डन वाज डॉग ने गार्डन में क्या देखा आप इस चीज़ को अब्जर्ब करेंगे उसने एक मीट देखा यह आप बॉन लगा लो ठीक है उसने बॉन्स देखी उसके बाद वाज डॉग ने क्या किया क्या उसने बॉन्स को उठा लिया उसको यह नहीं ही पिक्ट इट अप उसने बॉन्स को उठा लिया सेकंड पिक्चर में देखो बटा आप कि डॉग वहाँ से चला गया है वाई डिड ही गो क्यों चला गया वो क्योंकि वह उसको अकेला खाना चाहता था क्योंकि वह उसको जो उसको बोन मिलुई थी या पीस मिलुआ था उसको वह अकेला खाना चाहता था वेर डिड ही गो वह कहां गया ही वेंट इंटो आ रीवर सेकंड पिक्चर में यह अभी हम ही वेंट इंटो आ रीवर वे एक रीवर पर गया उसके बाद बेटा थार्ड पिक्चर पर आ जाओ वेर इस अ डॉग नाओ आप डॉग का है the dog is on the bridge dog bridge पर है what did he see in the water उसने पानी में क्या देखा क्या देखा he saw his reflection उसने पानी में अपनी परच्छाई को देखा what did the dog think डॉग ने क्या सोचा क्या सोचा होगा बेटा he thought an other dog in the water उसने सोचा कि पानी में दूसरा डॉग भी है तो फोर्थ पिक्चर में क्या किया बेटा he became too greedy where लालची बन गया और उसने he began to bark उसने भूखना शुरू कर दिया और जैसे उसने bark करना शुरू किया the piece of bone fell into the water जो bone का piece था वो पानी में गिर गया तो dog was very sad अब जो dog था वो बहुत ही sad था मैंने बटा आपको इस story को describe कर दिया है ठीक है और आपको ये story मैं फिलप्स में send करूँगी देखो जरा फिलप्स में मैं आपको send करूँगी आपको ये अपनी grammar की notebook में इसको लिखना है और इसके अंदर फिलप करने है थेंक्स